नमस्कार बच्चों, आपके Term 1 के एग्ज़ाम चल रहे हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके एग्ज़ाम ज़्यादा अच्छे नहीं जा रहे हैं। जैसे साइंस का एग्ज़ाम है, बहुत से स्टूडेंट्स का अच्छा नहीं गया, मैथ्स के साथ भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के साथ ऐसा ही हुआ है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे Term 1 exam के रिजल्ट को लेकर के। सिर्फ ये बात नहीं करने वाले कि Term 1 का रिजल्ट कब आएगा, बात करेंगे कि Term 1 का रिजल्ट कैसे प्रिपेयर होगा, Term 1 के रिजल्ट में कैसे सारे बच्चे पास होने वाले हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। यानी कि आपकी टेंशन है भैया, उसको साइड में लगा दीजिए, टेंशन लेनी नहीं है, फिकर नॉट, क्योंकि आपका रिजल्ट बिंदास आने वाला है। कैसे आने वाला है वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। दूसरा, हम डिस्कस करेंगे कि आपका जैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस आ रहे हैं कि सर इसमें पासिंग मार्क्स क्या होंगे, पासिंग मार्क्स मैटर करेंगे कि नहीं मैटर करेंगे, तो वो भी मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। आपके संस्कृत, पंजाबी, उर्दू, आईटी, सीएस, इनके मार्क्स कहाँ पर ऐड होंगे, किस सब्जेक्ट को रिप्लेस करेंगे, किसको नहीं करेंगे, ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। और साथ ही साथ ये भी देखेंगे, जैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर Term 2 में हम हार्ड वर्क करेंगे, बस इस बार पास हो जाए, Term 2 का एग्ज़ाम अगर नहीं होता है तो क्या होगा। फिर भी आपको टेंशन नहीं लेनी है, बहुत कुछ अच्छा होने वाला है। कैसे अच्छा होगा वो सब कुछ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। अभी जो दो दिन से आप काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो टेंशन में हैं। क्यों टेंशन में? काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इसलिए टेंशन में है कि उनके मार्क्स एज पर एक्सपेक्टेशंस नहीं आ रहे। एक्सपेक्ट कर रहे थे 39, 40, 38, स्कोर आ रहा है 31, स्कोर आ रहा है 25, 26। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इसलिए टेंशन में क्योंकि उनका स्कोर पासिंग मार्क्स भी नहीं बन पा रहा है। क्या किया जाए, क्योंकि उम्मीद तो ये थी ना कि ऑब्जेक्टिव एग्जाम होंगे, ईजी होगा, सब कुछ मस्त जाएगा, कुछ टेंशन नहीं लेनी। लेकिन जब आंसर की से मैच करें तो भाई होश उड़ रहे हैं, तो वो टेंशन में है, टेंशन लेना बनता है। अब टेंशन में है और टेंशन के साथ साथ एक बड़ी टेंशन ये कि ये टेंशन वो किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? पेरेंट्स के साथ, क्योंकि उनको काफ़ी सारी उम्मीदें आपसे, ओके, और आपको बोला भी गया था, पूरा टाइम भी था और आपको टाइम दिया गया था, आपने उस टाइम को यूटिलाइज़ नहीं किया और मोबाइल को आपने कहीं और पर यूज़ किया था, ओके। अब आपकी गलती है, शेयर आप नहीं कर रहे हो। दूसरा मतलब करना इस वक्त ठीक भी नहीं है, अगर अभी भी इम्प्रूवमेंट कर सकते तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। दूसरा, टीचर्स के साथ भी शेयर नहीं कर सकते क्योंकि टीचर्स ने पहले ही आपको वार्निंग दी थी कि भाई तेरा फोकस ध्यान नहीं है एग्जाम के ऊपर, स्टडीज़ के ऊपर, अभी से ध्यान दे ले वरना गड़बड़ हो जाएगी। अब क्या किया जाए, तो उन स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मैंने खुद ने मुझे पर्सनली मैसेज किया है, पर्सनली मैंने बात की है, तो वो टेंशन में लग रहे हैं, तो सारी टेंशन में यहाँ पर भगाने आया हूँ, ओके। तो आप ध्यान से सुनिएगा, वन टू वन मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ठीक। तो यहाँ पर आ, किसान के बारे में आप जानते होंगे, वो खेती करते हैं, करते हैं ना, खेती करते हैं। जो फसलें होती हैं उनकी 4 साल में जो फसलें होती हैं, 8 फसलें वो लेते हैं, 8 फसलों में से 3 फसलें उनकी बर्बाद जाती है, 3 फसलें बर्बाद चली जाती है। कभी मौसम की मार होती है, कभी सूखा होता है, कभी बाढ़ होती है, कभी कीड़े होते हैं।
तो क्या वो फसलें बोना छोड़ देते हैं? बिल्कुल नहीं छोड़ते। वो अगली बार उतनी मेहनत के साथ, बल्कि दुगनी मेहनत के साथ, दुगने उत्साह के साथ वो मेहनत करते हैं। यानी वो कोसते नहीं है, ना ऊपर वाले को कोसते हैं, ना वो अपने किस्मत को कोसते हैं, बल्कि वो लगे रहते हैं कि ये तो चलता रहता है, क्योंकि उन्हें पता है कि ये लाइफ है, लाइफ गोज ऑन, लाइफ चलती रहेगी। एक चीज़ से एक एग्ज़ाम ख़राब जाने से कुछ नहीं होने वाला। एक एग्ज़ाम अगर आपका टॉप कर गए ना भाई, बड़ा तीर नहीं मार लोगे आप। ओके, टेंथ में टॉप कर गए तो इस चीज़ की गारंटी थोड़ी है कि आपको जॉब मिल जाएगी, ये कर लोगे, वो कुछ नहीं होने वाला। और अगर आपके परसेंटेज कम रह गए तो भी कुछ नहीं होने वाला। ओके, बस ज़रूरी है कि हम इन चीज़ों से सीखें। पहली चीज़ तो ये मान के चलो कि ये बिल्कुल भी इतना सा भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला आपकी लाइफ में अगर परसेंटेज थोड़े से कम रह जाते हैं। पता है ये जो लाइफ होती है ये पूरी लाइफ क्रिकेट की तरह होती है। ओके, क्रिकेट की तरह होती है, बस थोड़े से रूल अलग होते हैं। इसमें पहली चीज़, इसमें विकेट नहीं होते, यानी कि आप बोल्ड आउट नहीं हो सकते। दूसरा, इसमें कैच आउट नहीं हो सकते। ओके, यानी कि आप बैट लिए ग्राउंड में खड़े हो और आप बॉल फेंकी जा रही है, आपको बॉल को मारना है। ओके, बॉल को मारना है। ये आपके जो एग्जाम है ना, साइंस का एग्जाम है, मैथ्स का एग्जाम है, ये दो बॉल मिस किया आपने, दो बॉल मिस किए, लेकिन आउट नहीं हुए हो, क्योंकि विकेट तो है ही नहीं, कैच कोई ले नहीं सकता। आउट कब होंगे? जब आप ये ग्राउंड छोड़ के बाहर जा सकते हो। एक ही ऑप्शन है, जब आप ये कह दो कि मैं हार गया, मैं हार गई, मुझसे नहीं होता, उस दिन आप हार जाओगे। अदरवाइज हारने नहीं वाले हो। दो बॉल ही मिस हुई है ना, बहुत सारी बॉल आने वाली है। मान लीजिए टेंथ क्लास है, टेंथ क्लास में आपके परसेंटेज थोड़े से डाउन रह जाते हैं, डजेंट मैटर, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। एक बॉल मिस हुई है, अपॉर्चुनिटीज़ है, मिस कर दी, कोई बात नहीं, अगली बार मेहनत करेंगे ना। तो पहली चीज़ ये कि टेंशन नहीं लेने का, बिल्कुल भी नहीं लेने का। बहुत सारे सपने हैं कहीं पर भी, जैसे मुझे भी बताया गया था कि बेटा टेंथ क्लास है ना, खूब मन लगा के पढ़ियो, और टेंथ क्लास अगर अच्छे से परसेंटेज आ गए ना तो लाइफ सेट हो जाएगी। तो मुझे ऐसे फीलिंग आती थी एग्जाम सेंटर में बैठे हुए कि एग्जाम देते थे कि भाई जब टेंथ क्लास है उसमें अच्छे परसेंटेज आएंगे तो बाहर एक लंबी सी गाड़ी मिलेगी, ड्राइवर मिलेगा, बस लाइफ सेट हो जाएगी। कुछ नहीं हुआ, लाइफ में आगे आगे चलते रहते हैं, ये कर लो वो कर लो, बहुत लंबी रेस है ये। ओके, तो दौड़ते रहिए। ओके, टेंशन नहीं लेना। हाँ, टेंशन है उसको शेयर ज़रूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लीजिए, आप शेयर कर लीजिए, कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो, मेरे साथ पर्सनली शेयर कर सकते हो। तो पहली चीज़ ये कि टेंशन नहीं लेनी। अब मैं बताने वाला हूँ अच्छी न्यूज़ आपके लिए, क्योंकि टेंशन वैसे भी भाग जाएगी, कि कैसे आपका रिजल्ट है वो बनेगा। ठीक, तो पहली चीज़ ये कि यहाँ पे सीबीएसई आपका जो रिजल्ट अनाउंस करेगा, Term 1 का जो रिजल्ट होगा वो मार्क्स अनाउंस होंगे। क्या अनाउंस होंगे? कि आपके मार्क्स आपको बताए जाएंगे। Okay, CBSE will announce the result in the form of the marks code at the end of the term 1, यानी कि आपके मार्क्स बताए जाएंगे। ओके, पहली चीज़ मार्क्स आपको पता चल जाएंगे।
दूसरी चीज, students will not be placed in pass, compartment, essential repeat categories at the end of the term 1 exam. यानी यहाँ ना तो कोई बच्चा पास होगा, ना ही कोई बच्चा कंपार्टमेंट आएगा, ना ही कोई बच्चा फेल होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। ओके, यानी कि फेल कौन होगा? कोई नहीं होगा। फेल कौन होगा? वो हो सकते हैं जिन्होंने एग्जाम नहीं दिया। अगर आपने एग्जाम दिया है आप फेल नहीं होने वाले। क्लियर? यानी कि ये चीज़ आप अपने माइंड से निकाल दीजिए कि आप फेल नहीं हो रहे हो। क्लियर? अब दूसरी चीज़, यानी कि आप फेल नहीं हो रहे हो, यानी एक चीज़ तो क्लियर होगी ना, ये टेंशन तो चलेगी कि मैं फेल हो जाऊंगी, मैं फेल हो जाऊंगा, तो फेल कोई भी नहीं होने वाला, कोई भी नहीं मतलब कोई भी नहीं होगा। ठीक। उसके बाद ये कि रिजल्ट कैसे अनाउंस होगा, फिर आपका जो रिजल्ट अनाउंस होगा वो टर्म 2 एग्जाम के बाद अनाउंस होगा। कब होगा? टर्म 2 एग्जाम के बाद। क्लियर? यानी कि अभी टेंशन नहीं लेने का, अभी रिजल्ट के लिए आपके पास दूसरा मौका है, दूसरा चांसेस है। गिर गए हो, खड़े हो जाओ, दौड़ने लग जाओ। ओके, दूसरा चांसेस है, टर्म 2 के एग्जाम होंगे, उसके बाद आपका रिजल्ट है वो दोनों को मिला करके आपको 33% मार्क्स लेने हैं, तब आपका रिजल्ट अनाउंस होगा। उसमें लिखा होगा पास, फेल या कंपार्टमेंट। ओके, तो आप इतने मेच्योर हो, इतने समझदार हो, इतना दम तो है आप में, दम है ना, इतना तो दम है कि फेल नहीं हो सकते आप। कोई बात नहीं, यहाँ पे थोड़ा सा आप लेजी रह गए, वहाँ नहीं रहने वाले हो। क्लियर? तो टेंशन नहीं लेना कि कोई बच्चा फेल हो रहा है, कोई नहीं हो रहा, कंपार्टमेंट किसी की नहीं आ रही, एसेंशियल रिपीट कोई नहीं हो रहा, फर्स्ट कोई नहीं आ रहा, सेकंड कोई नहीं आ रहा, सारे एक बराबर रहेंगे। ओके, उसके बाद एक और टेंशन जो मैं आपकी दूर कर दूं, मैंने एक और वीडियो भी पब्लिश किया था, उसका लिंक मैं दे दूंगा ऊपर आई बटन में, चेक कीजिएगा, बहुत अच्छे से मैंने एग्जाम्पल लेकर के समझाया, उसको जरूर देखिएगा, आपकी टेंशन बिल्कुल भाग जाएगी। जैसे एडिशनल सब्जेक्ट को लेकर के मैंने बनाया था, एडिशनल सब्जेक्ट के मार्क्स कैसे होंगे, कैसे ऐड होंगे। जैसे संस्कृत है किसी के पास, एसकेटी है, ओके, तो एसकेटी में मान लीजिए कि आपके मार्क्स बन रहे हैं 40 में से 26, क्लियर, और आपके मैथ्स में मार्क्स रह गए आपके 10, ठीक, मान लीजिए हम सपोज करें, ओके, तो आपके मैथ्स के मार्क्स ऐड नहीं होंगे, बल्कि एसकेटी के मार्क्स, संस्कृत के मार्क्स वो ऐड हो जाएंगे। क्लियर? आईटी है कई बच्चों के साथ तो डबल सब्जेक्ट है, दोनों के ही ऐड होंगे, ओके, दोनों के ही ऐड होंगे। किसकी जगह? मान लीजिए कि आईटी है तो साइंस की जगह आईटी चला जाएगा, अगर आईटी के मार्क्स साइंस से ज़्यादा जाते हैं। क्लियर? तो ये फॉर्मूला आपका रहेगा। तो बी हैप्पी, बी पॉजिटिव कि साइंस मैथ्स है, अगर मार्क्स नहीं ऐड हुए, नीड नॉट टू वरी, भाई टेंशन क्यों ली, क्योंकि इनके ऐड हो जाएंगे। क्लियर? हाँ, ये है कि अगर हिंदी इंग्लिश के मार्क्स हैं वो अगर कम रहते हैं तो उसमें सिर्फ संस्कृत के ऐड होंगे, आईटी या सीएस के उनके ऐड नहीं होंगे। और कोशिश कीजिए भाई, जोड़ लगा दीजिए, हिंदी और इंग्लिश में कम नहीं रहने चाहिए, परसेंटेज वहाँ से आप ऊपर लेकर के जाइए, ले जाओगे ना वहाँ ले जाइए। गड़बड़ कर दी कर दी, हो गई होगी, आपने मेहनत की है, काफ़ी सारे बच्चों ने पूरा जोड़ लगाया लेकिन फिर भी नहीं हो पाया। होता है ऐसा कई बार एग्जाम में होता है कि हम बहुत अच्छे से पढ़ के जाते हैं लेकिन वही क्वेश्चंस आ जाते हैं, वही टॉपिक्स आ जाते हैं, या माइंड ब्लॉक हो जाता है वहाँ जा करके। ओके, तो आपको कोई ब्लेम नहीं करा और ख़ुद को आप खुद भी ब्लेम मत कीजिए। तो ये आपका होने वाला है, यानी कि एस के टी, I T है, आपका कंप्यूटर साइंस है, आपका उर्दू है, आपका पंजाबी है, जो मेन सब्जेक्ट्स हैं एडिशनल में आपने ले रखे हैं, उनके मार्क्स रिप्लेस होंगे। म्यूजिक के भी होंगे, कुछ स्टूडेंट्स के थे कि सर म्यूजिक के होंगे, बिल्कुल होंगे, म्यूजिक के मार्क्स भी आपके रिप्लेस कर देंगे। तो यानी आपका साइंस या मैथ्स में से एक डाउन गया तो बिल्कुल टेंशन की जरूरत नहीं, दो सब्जेक्ट है दो डाउन गए तो भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एक डाउन गया दो डाउन गए एक सब्जेक्ट है तो भी भाई ना एक ही टेंशन लो ना थोड़ी सी, बाकी की दोनों की क्यों लेते हो कि मेरे इतने खराब गए, कुछ नहीं गया। ओके, अब हम बात करते हैं कि पासिंग मार्क्स क्या होंगे Term 1 और टर्म 2 के बाद जब रिजल्ट तैयार होगा तो आपके जो पासिंग मार्क्स रहेंगे वो ऐसे रहेंगे, Term 1 और टर्म 2 यानी कि फर्स्ट और सेकंड टर्म के बाद आपको 80 में से 27 लेने, यानी यहाँ पे आपने 40 में से ले लिए मान लीजिए मार्क्स 13, ठीक, यानी कि टर्म 2 का भी 40 में ही कन्वर्ट होना है। और यहाँ पर मान लीजिए कि चलिए मान लेते हैं कि आपके मार्क्स आ गए 10 Term 1 में, ओके, तो टर्म 2 में आप 40 में से 17 ले लीजिए, हो गया ना 27, बस इतनी सी बात है। यानी कि वहाँ पे थोड़े से ज़्यादा लेने हैं तो पासिंग मार्क्स के कोई इश्यू नहीं है, वहाँ पे आप ले लोगे, वहाँ पे आपका सब्जेक्टिव रहेगा। ऑब्जेक्टिव हमेशा डिफिकल्ट होता है, ऑब्जेक्टिव के लिए आपको डीप स्टडी करनी होती है, या फिर आप बहुत अच्छे से तैयारी करो, आप एक्सपर्ट टीचर है, एक्सपीरियंस टीचर है, उससे तैयारी करो तो हो सकता है कि आपके लिए साइंस या मैथमेटिक्स और ईजी हो जाता, क्योंकि जो टीचिंग एक्सपीरियंस होता है ना, मोस्टली आइडिया हो जाता है उन टीचर्स को कि कौन से क्वेश्चंस आने वाले हैं आपके एग्जाम में। ओके, तो यहाँ पर साइंस और मैथ्स में कहीं ना कहीं आपने चूक की होगी, जहाँ से तैयारी कर रहे थे वहाँ से भी आपने गड़बड़ की होगी, कोई बात नहीं। तो अभी आपको क्या करना है कि रिजल्ट ऐसे तैयार होगा, 33% मार्क्स, 27 चाहिए होंगे, यहाँ पे 10 आए तो वहाँ से 17 ले लेना। तो ये सिर्फ मैं पास का फॉर्मूला बता रहा हूँ, ठीक। जो बच्चे जिनके कम आए तो नीड नॉट टू वरी, भाई जो हो गया वो हो गया। अगले वाले सेमेस्टर में आप कोशिश करना कि सेकेंड टर्म में आपके अच्छे मार्क्स आए, क्लियर। ओके, अब हम बात करेंगे कि इसमें परसेंटेज कैसे ऊपर हो सकते हैं। एक तो ये कि यहाँ पे आपके कम परसेंटेज रह गए तो एक तो वहाँ से आप 40 में से मैक्सिमम लेने की कोशिश कीजिएगा। दूसरे ये कि इंटरनल जो असेसमेंट के मार्क्स हैं, यहाँ पर आपको कोई भी गलती नहीं करनी है, कोई भी गलती। अब जिन बच्चों के मार्क्स कम आए वो यहाँ पर भी एक गड़बड़ कर देते हैं कि एंड टाइम के ऊपर टीचर से कनेक्टिविटी मत रख नहीं रखते हैं, गड़बड़ करते हैं। तो यहाँ पे आपके मार्क्स 20 मार्क्स हैं, 20% सीधे सीधे होते हैं। मान लीजिए कि आपके परसेंटेज बन रहे हैं, यहाँ पे आपके परसेंटेज 50-50 बन रहे हैं, ये 20 ले लेते हो सीधे 70 पे जाओगे, जाओगे ना, 50% भी लेते हो, यानी कि यहाँ पे आपने 13 लिए, वहाँ पे आपने 13 के बाद 17 के आसपास मार्क्स लिए, 50% पे अगर जा रहे हो तो आप यहाँ 20 में से 20 लेने की कोशिश करना है, ठीक। अभी तो एग्जाम के ऊपर फोकस कीजिए, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि 70 अब भी पॉसिबल है, ठीक। जिन बच्चों ने मान लीजिए थर्टीन मार्क्स दिए यहाँ पे, यहाँ पे अगर थर्टीन भी मार्क्स नहीं है, टर्म टू में ट्वेंटी सेवन ले लेते हो, फोर्टी हो गए ना, फिफ्टी परसेंट हो गए, तो वहाँ पे ट्वेंटी और जुड़ जाएंगे। या आप जैसे ऊपर लेके जाते हो, मान लीजिए कि ट्वेंटी सेवन यहाँ पे आप सेकंड टर्म में लेते हो, यहाँ पे आपके थर्टीन मार्क्स हैं, फोर्टी हो गए, तो आप सिक्सटी परसेंट पे सीधे जा सकते हो। अगर वहाँ से थोड़ा सा और बेटर करोगे तो सेवेंटी पे जा सकते हो, यानी कि अब भी जा सकते हो। इसके लिए आपको इंटरनल के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। जैसे आपका पीरियोडिक टेस्ट है, आपके तीन में से दो बेस्ट के लगेंगे मार्क्स, ओके, तो आपके दो और होने, दो और होने, दो में अच्छा स्कोर करना ताकि आपके फाइव में से फाइव मिल जाए, ठीक। तो दो उनके ऊपर फोकस करना है, दोनों ही जो अब होंगे सेकंड टर्म के। उसके बाद मल्टीपल असेसमेंट, मल्टीपल असेसमेंट में होगा जैसे आपको कोई क्विज दे दी गई, कोई ग्रुप एक्टिविटीज़ दे दी गई, हालांकि इसमें इस बार आपका वर्कशीट ही रहेगा, वर्कशीट वो आपकी पूरी होनी चाहिए, या नोटबुक के मिल सकते हैं ये, क्योंकि इस बार क्विज या ग्रुप एक्टिविटीज़ तो नहीं होने वाले हैं, तो वर्कशीट या नोटबुक वो पूरी रखनी है, ठीक, अच्छे से रखनी है, कवर करके रखनी है, टाइमली सबमिट करवानी है, बिना कहे सबमिट करवानी है। फाइव मार्क्स मिल जाएंगे आपको। फाइव मार्क्स आपके पोर्टफोलियो के, जो पोर्टफोलियो दिया गया उसका फॉर्मेट मैंने बना करके दे दिया सारा का सारा, क्या करना है। टीचर्स बोलते हैं तुरंत बनाइए, अच्छा सा बनाइए, नहीं समझ में आता मेरे से पूछिए, वैसे समझ में आ जाएगा, उसको अच्छे से बना लीजिए, ठीक, ओके, कहीं से भी कैसे भी किसी से भी बनवाइए, बना लीजिए। अगर पोर्टफोलियो आपका स्कूल देता है, पोर्टफोलियो अगर नहीं देता तो फिर आपका इसके ही टेन मार्क्स मिलेंगे आपको। सब्जेक्ट इनरिच एक्टिविटीज़, इसमें क्या होगा, हर सब्जेक्ट का आपको एक प्रोजेक्ट दिया जा रहा है। जैसे टेंथ क्लास है तो उनका एसएसटी का प्रोजेक्ट है, किसका, उपभोक्ता अधिकार को लेकर के, कंज्यूमर अवेयरनेस, कंज्यूमर राइट्स को लेकर के आपका है। साइंस में भी ऐसा ही एक प्रोजेक्ट दिया गया, तो जो प्रोजेक्ट दिया जाएगा अगर ये नहीं मिल रहा तो ये आपका टेन का हो जाएगा, तो ये आपको ट्वेंटी पूरे लेने हैं ताकि आप सेवेंटी तक अभी भी जा सकते हो। क्लियर, जो हो गया वो हो गया, लेकिन आगे के ऊपर फोकस करना। अब एक और टॉपिक के ऊपर बात करते हैं जो कुछ स्टूडेंट्स को लग रहा है कि अगर टर्म टू नहीं हुए तो क्या होगा, टर्म टू एग्जाम नहीं हुए तो क्या होगा, फिर टर्म वन के बेस पे रिजल्ट होगा, और टर्म वन में तो हम फेल है कुछ बच्चे, फिर क्या होगा। ऐसा नहीं होने वाला कि अगर टर्म टू अगर नहीं होता है, मान लीजिए हम सपोज करते हैं कि नहीं होगा, ठीक, मान लीजिए, वैसे आपको मानना नहीं है, आपको एंड तक फाइट करना कि होंगे, यही मान के चलना है, ठीक, क्योंकि पोस्टपोन हो सकते हैं, ऐसा तो नहीं कि चार पाँच महीने वेव आती है तो भी रहती है, लेकिन फिर भी मान लिया कि नहीं हो रहे, तो आपका टर्म वन का रिजल्ट होगा तैयार, लेकिन इसमें परसेंटेज आपके टर्म वन के फोर्टी प्लस आपके टेन मार्क्स आपके ऐड होंगे फिर किसके, इंटरनल असेसमेंट के।
ओके, Term 1 तक तो यही एक्टिविटीज़ होगी, तो इसमें से रेशो आपका चेंज किया जा सकता है। एक ये भी हो सकता है कि दोनों को मिला करके फिर 17 आपके 33% लेने हो, यानी कि 17 मार्क्स लेने हो, तो ऐसा कुछ हो सकता है। यानी कि तब भी आपको टेंशन नहीं लेनी, यानी कि फॉर्मूला फिर चेंज हो जाएगा आपका। क्लियर? तो आपको अभी से टेंशन नहीं लेनी कि मान लीजिए टर्म 2 नहीं होते हैं, Term 1 ही होते हैं, तो भी आपका फॉर्मूला चेंज हो जाएगा और आप ईजिली अपने पासिंग मार्क्स तो ले पाओगे। बस सिंसियरली आप अपनी इंटरनल स्कोर है उसको इम्प्रूव करना है, सिंसियरली आप नेक्स्ट वाले दो एग्जाम रहते हैं उसके ऊपर फोकस कीजिए। ओके, तो ये था आज जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना था। होपफुली काफ़ी सारे डाउट्स है वो क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपके डाउट्स रहते हैं तो डाउट्स आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और हाँ, एक और चीज़, थोड़ा सा फेवर चाहिए, इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनको भी थोड़ा सा आइडिया हो जाए, थोड़ी सी टेंशन उनकी भी दूर हो। और जहाँ तक बात है आज के एग्ज़ाम की आंसर की की वो थोड़ी देर में मैं पब्लिश करने वाला हूँ। और हाँ, हिंदी इंग्लिश की हमारी तैयारी पूरी हो चुकी है, सारे वीडियोज़ आ चुके हैं, एक दो वीडियोज़ रहते हैं वो आपको मिल जाएंगे कल सुबह तक। आज के लिए बस इतने ही। Thank you, bye bye, have a nice day.